बादशाह ये जनाब अक्सर ही अपने गानों को लेकर सुर्कियां बटोरते रहते हैं कभी उन्हें गाने के लिए फैन से बहुत ज़दा प्यार मिल जाता है तो कभी रैपर को जम कर टोड़ भी कर दिया जाता है वही कभी कभी अपने अजीवो गरीब स्टेडमिन की वज़़से चर्चा में बने रहते हैं और अभी हाली में बादशाह नहीं बताया कि एर रहमान ने उन्हें फोन करके माफी मांगी थी अब एर रहमान तो पहले से अपने तलाग को लेकर सुर्क्यों में चाहे हुए और बादशाह के इस बयान की बाद तो उनकी चर्चा और वी तेज हो गए तो चली अब हम भी जाते हैं कि आखिरसी क्या वज़ोय थी जब एर रहमान को बादशाह से माफी मांगने पड़ी हेलो फ्रेंड्स आप सभे का आपकी खबर में बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ सुप्रियासी तो हाली में बादशा का नया गाना मोर्नी रिलीज हुई है जहां उन्होंने यस्चौप्डा की मूवी लम्हे की गाने मोर्नी को रेक्रियेट किया है विसे गाने को average response तो मिल रहा है यानि कि कुछ लोग लिख रहे हैं कि पुराने गाने को नहीं चेहरना चाहिए था तो वह एक कुछ कमानना है कि बाश्चा वाले वर्जन में वाइप तो है खेल, अब मोरनी के बाद बाश्चा लगतार इंटर्व्योस दे रहे हैं और एक खाली है इंटर्व्यो में उन्होंने एयार रह्मान से जुड़ा एक किस्सा सुनाया है जब बाश्चा ने उनकी गाने को recreate किया और रह्मान नाराज हो गया थे बता दे कि बाश्चा ने रेडियो नशा को दिये इंटर्व्यो में गाने को recreate करने की बात की है जोसे बाश्चा ने बताया कि उन्होंने 2017 में फिल्म ओके जानू के लिए एयार रह्मान के सौन हम्मा हम्मा का रीमेक्स किया था जिसे शुरुआत में रह्मान ने ना पसंद कर दिया लेकिन बाश्चा हिंदी फिल्म इंडर्स्टी के जाने माने रैपर हैं और अब तक उन्होंने कई सारी फिल्मों में अपना जादू गानों से भी खेरा है साल 2017 में आई फिल्म ओके जानू के लिए उन्होंने हम्मा हम्मा का रीमेक्स सेयर किया था लेकिन शुरुआत में रह्मान ने इस रीमेक्स पर अपने नाखोसी जताई थी अब हाली में बाश्चा ने ये सेयर किया कि रह्मान ने अपने पहले रियक्शन के लिए उनसे माफी मागी थी दरसल रेडियो नशा से एक बाश्चीत के दोरान बाश्चा ने हमा हमा के नए वर्जन को बनाने की अपने एक क्रियेटिव जर्नी के बारी में खुल कर बात की उन्होंने कहा कि उन्हें पहले भी इस गाने को लेकर ही कनफर्म था कि वो इस गाने को कैसे बदलना चाहते हैं बाश्चा के अकौर्डिंग उन्होंने औरिजिनल सौंग की सोल को बरकरा रखने की पूरी कोशिश की हलांकि इसके बाद भी रिमक्स को रिलीस करने की बाद, भारी अलोचना कास सामना करना पड़ा बाइचा ने ये बेग याद किया कि रहमाए शुरुवात में इस रिमक्स से खासा नारास थे बाशा ने बताया कि जब मैंने हम्मा अम्मा किया तो मुझे बहुत प्रिटिसिजम का सामना करना पड़ा रहमान सर भी बहुत ज़दा नाराज हुए थे लेकिन फिर एक इविंट में उन्होंने मुझे बुलाया और कहा कि मुझे खेद है, मुझे ये समझने में समय लग गया कि ये अच्छा गाना है मैं सिर्फ कुछ बातों से नाराज था और शायद वही मेरी नाखोशी की वज़ए थी और ये मिरे लिए सबसे बड़ी प्रिशन सा थी जो मैंने कभी नहीं मांगी लेकिन मुझे मिल गई आई उगे जानों के लिए इस गाने को रिक्रिएट किया था उसका टाइटल दा हमा सॉंग था आपको बता दें कि रैपर बाश्या ने बॉलिवुड के कई सारे गानों को रिमेक्स किया है जहां उनके कुछ गाने जैसे काला चश्मा को बहुत पसंद किया गया वहीं गोरे-गोरे मुख्रे जैसे दूसरे गानों को क्रिटिसाइज भी किया गया अगर बाश्या के वर्फरंड की बात ने तो वो इंदिनों टीवी रेल्टी शो इंडियन आइडल के नए सीजन में नजर आ रहे हैं शो में वो बता और जश्रिया घोसाल और विशाल ददलानी के साथ दिखते हैं और इस शो को उधित नारायन के बेटी आदित नारायन कोस्ट कर रहे हैं अब आप मुझे कमेंट करके बताएए कि आप as a audience बाश्या के गानों को कितना ज़्यादा पसंद करते हैं आपको हमा हमा सॉंग के दोनों वर्जन ने किस सिंगर का सॉंग सबसे ज़्यादा पसंद पिलाल इस वीडियो में बस इतना है जल मिलते हैं दूसरे टॉपी के साथ तब तक आप अपना ख्याल रख्यों और देखते रहें आपकी खबर